नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के Karmic Kritya hindi podcast के एक न्यू एपिसोड में। आज का podcast प्रॉपर गणेश जी के बारे में, because आप सब जानते हो ganesh chaturthi आने वाली है और आज के गेस्ट जो हमारी हैं वो है miss Anamika ma'am. Hello ma'am.
Thank thank you so much. Shri गणेशाय नमः।
Okay, Shri गणेशाय नमः। मैम, आपने ये क्यों बोला?
मैंने ये इसलिए बोला है क्योंकि कोई भी शुभ काम करने से पहले हमको जो है गणेश जी को याद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप गणेश जी को याद नहीं करते हैं और आप डायरेक्ट किसी भगवान को याद करते हैं या पूजा करते हैं तो आपकी पूजा जो है वो अधूरी मानी जाती है। तो आपने कई मंदिरों में भी देखा होगा या कई जगह पे देखा होगा कि हम लोग सबसे पहले गणेश जी की पूजा करते हैं, या आप कभी भी देखेंगे कि कोई मेन मंदिर है उसके साइड में आपको हमेशा गणेश जी मिलेंगे और हनुमान जी भी मिलेंगे, लेकिन प्रथम पूज्य हमारे गणेश जी हैं।
जी। हम्म। जी।
इस कहानी को तो आप सभी लोग जानते होंगे।
जी।
तो इसी की वजह से श्री गणेशाय नमः, श्री गणेशाय नमः और श्री गणेशाय नमः।
परफेक्ट, नाइस। सो आज के podcast में हम अनामिका मैम से गणपति जी के बारे में सब कुछ जानेंगे जितना हम जान सकते हैं। ganesh chaturthi पे हम कैसे पूजा करें, क्या कर सकते हैं, किन चीज़ों पे ध्यान देना है और किन चीज़ों का ध्यान एक्चुअली में रखना है, इसका भी ध्यान देना है।
हाँ।
और फर्स्ट ऑफ ऑल मैं एक और चीज़ बताना चाहती हूँ कि मैम झांसी से है, <laughs> तो ऑब्वियसली हर बार जब भी कोई गेस्ट आता है जो यूपी से होता है उनसे मेरा अलग ही कनेक्शन बनता है और जो मैम के साथ भी काफ़ी अच्छे से बना है। So let's start with the podcast now. Om गण गणपते नमः,
यस, श्री गणेशाय नमः।
श्री गणेशाय नमः।
सो, स्टार्ट करेंगे हम। सबसे पहले तो ganesh chaturthi आ रही है, तो उसके लिए आपको कुछ चीज़ों का ये याद रखना है कि जब भी आप गणेश जी की स्थापना करें, क्योंकि हम उनको बहुत घर पे हर कोई उनको लेके आता है और उनको जो है फिर विसर्जित कराता है, तो सबसे पहले तो मेरे हिसाब से ये नहीं होना चाहिए कि आप उनको घर पे लेके आ रहे हैं और आप उनको विसर्जित कर रहे हैं, क्योंकि गणेश जी तो हमेशा से ही आपके घर में हैं।
ठीक। हम्म। ठीक है। हम्म। जी।
क्योंकि जब भी आप कोई काम करते हैं तो शुभ लाभ लिखते हैं, या अब आप कुछ नया कुछ कर रहे होते हैं तो रिद्धि सिद्धि जी को बुलाते हैं, या ज़रूरी है ये तो आपकी साल भर रहनी चाहिए।
हम्म। जी। हम्म।
आपको ये नहीं सोचना चाहिए कि हमारे घर में गणेश जी जो हैं वो दस दिनों के लिए आ रहे हैं या पाँच दिनों के लिए आ रहे हैं।
हम्म।
पहली चीज़ तो ये हो गई। दूसरी चीज़, अगर किसी को गणेश जी अपने घर में स्थापित करने भी हैं तो कोशिश करिए कि राइट सूंड वाले गणेश जी ही आपके घर में स्थापित करें, वो आपके लिए फायदेमंद होंगे।
ठीक है।
तीसरी चीज़ मैं ये कहना चाहूँगी कि गणेश जी को जो है गुड़ और घी का भोग अगर आप लगाएंगे रेगुलर बेसिस पे, तो आप जो है गणेश जी की कृपा के पात्र बनेंगे। ये भी बिल्कुल सच बात है।
ओके।
तीसरी चीज़ कि हम कहते हैं ना कि कोई बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, कोई कहता है कि आप बुध के उपाय करा लीजिए, कोई कहता है कि गणेश जी आ, मतलब थोड़ा सा आपको शुभ काम देने के लिए कुछ करने लगे, तो आप एक काम कर सकते हैं, क्योंकि उनको दूर्वा बहुत ज़्यादा पसंद है, तो आप इक्कीस गांठ की इक्कीस बारी में पोके जो है दूर्वा उनको अर्पित कर सकते हैं।
हम्म।
आप अभी इस टाइम ganesh chaturthi आ रही है तो आप रेगुलर बेसिस पे कर सकते हो, ठीक है। अगर कोई नहीं कर पाता है तो आप हर बुधवार को ये चीज़ करिए, ये आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा ही फायदेमंद रहेगा।
ठीक है।
तीसरी चीज़ आप मंत्र जाप कर सकते हैं गणेश जी के। आपने ना अभी गणेश जी की शक्ति का जाना ही नहीं है। आप सबको लगता है कि बहुत चुलबुले हैं, सबको लगता है कि चुलबुले हैं तो ये क्यों कि आप लोग क्या करते हो ना, आप लोग नहीं हम भी ये चीज़ करते हैं कि कहीं ना कहीं हम लोग ज़्यादातर ध्यान देते हैं जो थोड़े भगवान जी जो होते हैं ना एग्रेसिव होते हैं या जल्दी जिनको हम जैसे कि मान लो शिव भगवान तो भोले जी हैं, लेकिन जब उनका प्रचंड रूप आप कोई वैसा रूप देखेंगे तो आपको लगेगा कि मतलब बहुत तेज हैं भगवान जी।
हम्म। राइट।
तो जैसे आप उनका एक रूप देख लो काल भैरव जी, अगर काल भैरव जी के बारे में बहुत लोग पढ़ेंगे तो उनको बहुत सारी चीज़ें मालूम भी पड़ेंगी, क्योंकि वो आपके काल, जो आपका काल है ना उसको काटते हैं और जो समय आपका बे, बेकार हुआ होता है उसको समय को अच्छा लाने की कोशिश करते हैं, अगर आप उनका सही चीज़ से जाप करें तो।
हम्म। हम्म।
उसमें भी आप काल भैरव अष्टक पढ़ेंगी ना तो सबसे पहले उसमें लिखा होगा श्री गणेशाय नमः, क्योंकि भूतों के कहीं ना कहीं भूत जो होते हैं ना उनके अंडर में ही होते हैं गणेश जी के।
ओके।
ये चीज़ ना बहुत सारे लोगों को नहीं मालूम होगी, उनको लगता है कि शंकर भगवान की ये चीज़ है, बट कहीं ना कहीं जब मैंने बोला है कि प्रथम पूज्य गणेश जी, तो शंकर भगवान क्या सबसे पहले वो अपने बेटे को ही पूजेंगे ऑब्वियसली।
अच्छा। जी। हम्म। बिल्कुल।
तो जो भूत वगैरह होंगे सबसे पहले जाएंगे गणेश जी के पास, समझ रहे हो, जब भी कोई काल कटेगा या कुछ भी। और एक और चीज़ आप कर सकते हैं कि जब भी ganesh chaturthi अभी आ रही है या जिनको बहुत अच्छा लगता है गणेश जी की पूजा करना, तो कई लोग हर डे के हिसाब से बिल्कुल आप लड्डू बना सकते हो।
ओके।
जैसे कि मान लो गुरुवार हो गया तो आप बेसन के लड्डू बना सकते हो, ठीक है।
ठीक है।
अगर आपको लगता है कि शुक्रवार हो गया तो आप मगध के लड्डू बना लो, या आप जो है नारियल के लड्डू बना लीजिए, वाइट बना लीजिए, है ना।
हम्म।
और मूंग की दाल के आप जो है बुधवार को बना लीजिए। इस तरीके से जो है ना आप लड्डू बना सकते हो, ठीक है।
हम्म।
एक और चीज़ ये रहेगी कि अगर जैसे ganesh chaturthi का बहुत सारे लोग व्रत भी रखते हैं, तो आप ये कर सकते हो कि जिस दिन जो भी ganesh chaturthi पड़े, ठीक है, जो साल भर वाली होती है, जो मन गणेश होते हैं वो चार महीने वाले होते हैं, साल भर वाली अगर आप पढ़ोगे ganesh chaturthi के बारे में तो जैसे मान लो एक ganesh chaturthi पड़ रही है मान लो मंगलवार को, तो आप उसमें बूंदी के लड्डू उनको बना के, लेकिन एक बात याद रखिएगा कि उनको चार लड्डुओं का ही प्रसाद लगता है।
जी। ठीक है। ठीक है।
अगर आप सोचेंगे कि हम आपको दो लड्डुओं का प्रसाद लगाते हैं तो वो ग्रहण नहीं करेंगे, ठीक है।
अच्छा।
तो आप चार लड्डुओं का प्रसाद लगाने की कोशिश करें।
ठीक है।
तो एक आपके लिए ये टिप हो गई है। दूसरा कि आप जो है गणेश जी की सर्वप्रथम पूजा इसलिए भी करनी चाहिए क्योंकि आपको चाहे माता लक्ष्मी मिले चाहे आपको किसी का आशीर्वाद मिले, वो आपको गणेश जी के थ्रू ही मिलेगा, आपको उनके बिना किसी और का आशीर्वाद मिलेगा ही नहीं।
हम्म। ऐसा क्यों?
ऐसा इसलिए है क्योंकि हम कहते ही हैं प्रथम पूज्य गणेश जी, ठीक है।
जी।
तो आप ये समझिए कि जब कार्तिकेय जी में और गणेश जी में जो एक आपने द्वंद्व हुआ था, या हम ये कह सकते हैं कि इस बात को लेके कि पृथ्वी के चक्कर कौन लगाएगा, है ना।
द्वंद्व हुआ था। हम्म। राइट राइट।
तो क्यों कहते हैं उन्हें बुद्धि के विधाता, क्योंकि आपकी बुद्धि भी ठीक रहे इसलिए कहते हैं।
बिल्कुल।
तो उन्होंने अपने माता पिता की परिक्रमा दी और उन्होंने कहा कि ये लो। तो सब लोग क्या बोले, उनको ये बोले कि ये थे एग्रेसिव वाले कार्तिकेय जी जो थे ना, वो अपने जोश में आके उन्होंने पृथ्वी की परिक्रमा करी है।
हम्म हम्म। हम्म।
लेकिन गणेश जी जो है ना, उन्होंने अपनी बुद्धि का सदुपयोग करके अपने पिता और माता की परिक्रमा करी है। इट मीन्स कि कहीं ना कहीं इंटेलिजेंसी लेवल उनका हाई है।
जी। बिल्कुल।
इसीलिए हम कहते हैं कि जब वो वेद व्यास जी के साथ जब उन्होंने महाभारत I think है ना, लिखने के लिए वो जब बैठे तो उन्होंने एक शर्त रखी थी कि आपका रुकना कम नहीं होना चाहिए, अगर आप रुके तो मैं बिल्कुल भी नहीं लिखूंगा।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो उन्होंने अपने दांत तोड़ के जब लिखना शुरू किया तो उनके पास समझ लो कि सांस लेने का भी वक्त नहीं था। तो उन्होंने एक शायद एक काम किया उसमें कि जब वो संस्कृत का श्लोक बोल रहे थे तो साथ में ना सांस लेके हिंदी का अर्थ बता रहे थे उनको।
अच्छा।
उनको लिखना था पूरा संस्कृत में, लेकिन वो बता रहे थे हिंदी में अर्थ, ठीक है।
हम्म हम्म।
तो हिंदी में अर्थ बताने के कारण ना वो रुक जा रहे थे उस टाइम, तो वो सांस भी ले पा रहे थे वेद व्यास जी, और फिर वो जो है ना वो लिखती जा रही थी।
अच्छा। अच्छा।
हाँ, नहीं तो गणेश जी ने ये शर्त रखी थी कि जहां पे आप सांस रुकोगे या जहां पे आप रुक जाओगे वहीं पे वो महाभारत खत्म हो जाएगी।
तो क्या यही एक रीजन है कि गणपति जी को एक दिन कहा जाता है? तो अभी उनका एक ही दांत था।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, इतना इंटेलिजेंस लेवल उनका इतना हाई है भाई।
ओके। जी जी।
क्योंकि क्यों बोलते हैं भैया, छोटे बच्चों को क्यों हम बोलते हैं कि आप पहले गणेश जी की पूजा करो, गणपति जी को पूजो, इसीलिए बोलते हैं।
हम्म हम्म।
तो ये चीज़ भी कहीं ना कहीं बिल्कुल है। आपको एक और बात बताऊं कि जो रामायण है, I think जहां तक मुझे याद आ रहा है वो रामायण है जो, उसमें क्या हुआ था ना कि लिखी तो सबसे पहले हनुमान जी ने थी, ठीक है, शिला लेखों पे उन्होंने लिख के रखी थी।
हम्म हम्म। ठीक है। हम्म।
तो रामायण जो है वाल्मीकि जी ने लिखी थी आई थिंक।
जी।
तो वाल्मीकि जी तपस्या कर रहे थे, जब उन्होंने देखा कि जब वो लिखने के लिए गए तब उन्होंने देखा कि ये तो लिखी हुई है। तो हनुमान जी ने है ना जो शिलाएं थी ना वो तोड़ दी थी कि मेरा कभी नाम नहीं आना चाहिए, आप प्रभु की इतनी भक्ति करते हैं।
हम्म हम्म। अच्छा। ठीक है।
तो एक ये भी एक आपके लिए पॉइंट है, या ये कह लो कि बहुत लोगों को ना पता हो तो ये चीज़ पता चल जाए। अब हम ये भी कह सकते हैं कि गणेश जी जो हमारे हैं, गणेश जी एक तो चुलबुले बहुत हैं, लेकिन उनका गुस्सा किसी ने देखा है?
बहुत बहुत।
बहुत अपन लोगों ने देखा ही है, टीवी सीरीज में तो हम ऑलमोस्ट देखते रहते हैं, है ना।
जी। बचपन से।
और ये भी देखते हैं कि जब चंद्रदेव जी जो हैं बहुत बारी ना उनको परेशान करते थे कि मतलब ये तो खाता ही रहता है, ये तो इतने लड्डू खा जाता है, या ये इतना सुंदर नहीं दिखता है, इसकी सूंड लगी हुई है, या कुछ भी।
हाँ। जी। हम्म हम्म
तो चंद्रदेव जी को जो है ना घमंड आ गया था इस बात का कि वो काफी सुंदर हैं और काफी चमकते हैं।
हम्म।
तो उन्होंने एक दो बार तो इग्नोर किया, जैसे हर कोई करता है किसी की बात को एक दो बार इग्नोर।
राइट।
जब उन्होंने ये कहा ना कि नहीं, तब गणेश जी को गुस्सा आया और उन्होंने श्राप दे दिया उनको कि तुम्हारी चांदनी जाएगी और तुम्हारी चांदनी आएगी, अब तुम भी तुम भी जो तुम मेरा मजाक उड़ाते हो ना, उस मजाक को अब तुम झेलोगे, हम नहीं झेलेंगे।
जी।
जब उन्होंने पहले तो यही कह दिया था कि तुम पूरे ही गायब हो जाओगे, जब सबने प्रार्थना करी कि नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता वरना पृथ्वी का जो सं, संतुलन है वो बिगड़ जाएगा, तो उसके बाद उन्होंने कहा कि मैं इस श्राप को वापस नहीं ले सकता, लेकिन मैं ये चीज़ ज़रूर कर सकता हूँ कि अब इनकी आधी चांदनी जाएगी, धीरे धीरे ये प्रकाशमय होंगे और धीरे धीरे ये डाउन होते चले जाएंगे।
हाँ हाँ। हम्म। जी। हम्म हम्म।
तो इसकी वजह से भी ये गणेश जी की ये कहानी बनती है।
जी।
एक बार कुबेर जी भी थे, कुबेर जी को धन का बड़ा घमंड था।
हम्म हम्म। अच्छा।
उन्होंने बोला कि हम तो शिव भगवान के घर जाएंगे। उनको आ, उन्होंने क्या किया, उन्होंने आ, एक आयोजन रखा, या यूं कह लो कि स्वरुचि भोग, स्वरुचि भोज बोलते हैं, सॉरी, तो उन्होंने वो रखा एंड उन्होंने सबसे पहले इनवाइट किया शंकर जी के परिवार को, ठीक है, शिव परिवार को जो है उन्होंने इनवाइट किया और उन्होंने बोला कि गणेश जी को तो आप ज़रूर ही भेजिएगा भोजन के लिए।
हम्म हम्म हम्म। जी।
तो उन्होंने कहा ठीक है।
हम्म हम्म।
तो उनको लगा कि गणेश जी खाएंगे कितना सा, छोटे से गणेश जी वो कितना खाएंगे। तो उनको ना, उनको पता था कि ये है बहुत घमंडी इंसान, और उनको ये चीज़ आ रही थी कि अगर ये इतना घमंडी इंसान है तो इसका गुरूर कैसे तोड़ना है। जब उन्होंने कहा कि गुरूर कैसे टूटेगा, तो गुरूर ऐसे टूटेगा कि इतना खाना स्टार्ट किया उन्होंने, इतना खाना स्टार्ट किया और उन्होंने बर्तन भी खाने शुरू कर दिए, इतना बन बन के ख़त्म हो जाए, उनके घर में अनाज ख़त्म हो जाए, सोना चांदी बर्तन सारी चीज़ें वो खाने लगे।
हम्म हम्म।
तो फिर उनको लगा कि हम सच में जो घमंड कर बैठे ना वो दिक्कत कर गया। उसके बाद जब वो शिव भगवान जी के पास गए, माता पार्वती जी के पास गए, तब उन्होंने थोड़े से उनको चावल दिए खाने को कि उनको ये खिला दो तो उनकी भूख जो है वो शांत हो जाएगी। तो फिर ऐसी कंडीशन बनी जब गणेश जी जो है थोड़ा सा शांत हुए, लेकिन उन्होंने बोला कि आपके घमंड को चूर करने के लिए ये सब किया हमने।
हम्म।
तो एक कुबेर जी को भी बड़ा घमंड आ गया था। तो ऐसा कहते हैं कि किसी को ज़्यादा घमंड करना भी नहीं चाहिए, चाहे पैसा हो, चाहे उसके पास घर मकान हो या उसके पास बुद्धि हो, है ना।
हम्म हम्म।
कभी ना कभी तो चूर होती है। रावण की भी कहीं ना कहीं गलतियों के कारण जो इतना इंटेलिजेंट, जिस जो एकदम इतना कि आज भी शिव पूजा जब होती है तो शिव तांडव इम्पोर्टेंट होता है पढ़ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
आप उन आप ये सोचो ना, रावण थे वो, लेकिन उनका तांडव आज भी पढ़ा जाता है, तो उनको कौन छोड़ सकता है, कौन कौन रोक सकता है बताओ।
जी। जी।
जटाटवी गलत जबल प्रवाह पावित स्थले गले विलंब विलंबिताम भुजंग तुंग मालिका।
जी।
तो यही चीज़ें ना बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं।
हाँ।
तो इसी की वजह से गणेश जी का हम कुछ गाइडेंस देख लेते हैं।
नाइस, डेफिनेटली। वैसे ये बात तो है कि गणेश जी के गणेश जी से बहुत सारे सिंबल मिलते हैं। लीडरशिप की बात हो या फिर बिग ब्रेन की बात हो या इंटेलिजेंस की बात हो, गणेश जी का नाम हर जगह आता है because उनके पास इंटेंस नॉलेज थी।
डेफिनेटली बहुत।
और जिस तरह से उनको हम टीवी सीरीज में देखते हैं कि बहुत क्यूट है, you know बहुत नॉटी है, वो वैसे है, बट उनका काम नेचर भी उतना ही है। जिस हिसाब से उन्होंने जिन जिनको भी श्राप दिया है उसके हिसाब से उनके उन्होंने उनके लिए उतने अच्छे काम भी किए, उसका तोड़ भी दिया।
हम्म करेक्ट।
बचपन से हम जानते हैं गणेश जी हम सबके दोस्त रहे हैं, टीवी सीरियल्स में भी देख के हम सबने उनको अपना दोस्त माना है।
हम्म।
तो क्यों नहीं आज टैरो में हम उनसे गाइडेंस लें कि ganesh chaturthi पे या फिर अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो हमें फेस करने को मिल रही हैं उनसे कैसे हम बचें, क्या हम उसका निवारण बना सकते हैं और क्या क्या हम कर सकते हैं उनसे बचने के लिए। So let's start.
ओके सो गाइज, आप लोगों को जो है गणेश जी का क्या गाइडेंस मिलने वाला है वो चेक कर लेते हैं। सो, पहला गाइडेंस ऑलमोस्ट मेरे पास आ चुका है, which is six of swords. आपको मैं सिक्स ऑफ सोर्ड्स का मीनिंग बताऊंगी, टेंशन मत लो। सेकंड कार्ड जो हमारे पास आ गया है queen of cups. Oh my god, इतना वेट नहीं करना चाहिए जितना आप वेट करने की कोशिश कर रहे हो। पॉजेसिवनेस ओवर हो रही है आपकी, नेगेटिव हो गए हो। ओहो, इतना सोच विचार, इतना ओवर थिंक कि आपकी तो नींदें उड़ी पड़ी हैं। ठीक है, नींद नहीं आती है आपको, ठीक है, इंसान चाहिए आपको यही वाला, लेकिन नींद नहीं आती है। देखो queen of pentacles again. So जो व्यूअर्स हैं मेरे, मैं उनको यही कहना चाहूँगी कि आप अपना यहाँ पे अगर आपको लगता है कि ये चीज़ आपके लिए नहीं है या आपके लिए नहीं बनी है तो आप इस पे टाइम वेस्ट ना करें, क्योंकि जो चीज़ आपको नहीं मिलनी है ना वो डेस्टिनी कैसे भी करके ना उसको हटा देती है आपके रास्ते से, जो आपके लिए सही नहीं है। मून कार्ड भी आ गया भाई, टावर कार्ड भी आ गया भाई, नहीं चलेगा ये रिलेशनशिप, नो, कैसे भी करके ये रिलेशनशिप नहीं चलेगा। और अगर लोगों को लग रहा होगा कि ये कार्ड्स क्यों आ गए, तो आपको गाइडेंस मैं ये देना चाहती हूँ कि सबसे पहले तो बहुत सारे लोग यहाँ पे फॉरेन कंट्री जाना चाहते हैं, तो आप जाओ भाई, वीज़ा ईज़ा लगाओ, ट्राई करो, दस बार ट्राई करो, लगेगा आपका वीज़ा। दूसरी बात, यहाँ पे क्वीन ऑफ कप्स का भी कार्ड आ रहा है, it means कि कहीं ना कहीं कोई पर्सन अपने पर्टिकुलर पर्सन को लेके बहुत ही ज़्यादा पॉजेसिव हो रहे हैं, है ना, जिसकी वजह से यहाँ पे बहुत डिस्टर्बेंस चल रहा है। ये समझ लो कि नेगेटिविटी आ रही है बहुत ज़्यादा, ठीक है, यहाँ पे नेगेटिविटी का टोटल कार्ड यहाँ पे समझ में आ रहा है। तीसरा, आपको रातों की नींद नहीं आ रही है क्योंकि हो सकता है नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन आपका चल रहा हो। अब आपको ये भी फील हो रहा है कि नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, बट मेरी तो नींदें खराब हो रखी हैं, आपकी तो तबीयत भी बहुत खराब रखी होगी। कह सकते हैं कि सर्दी जुकाम हो सकता है, आपको सर में बहुत दर्द हो सकता है, बैक पेन हो सकता है। तो ये चीज़ें मुझे यहाँ पे समझ में आ रही है। अब आपको लगता होगा कि मैं रात में लेट सो रहा हूँ, उठ लेट रहा हूँ, मतलब आप रात को भी देर में सोते हो तीन चार बजे और उठते भी नौ दस बजे हो, तो कोई मतलब नहीं है, क्योंकि जब तक आप कर्म नहीं करोगे ना अपने, आप क्यों कहते हैं कि हम लोगों को जो है ना ब्रह्म मुहूर्त में उठना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़ ना।
जी बिल्कुल।
जो इंसान करता है ना उसको ही फील होती है कि क्यों उठना चाहिए। मतलब अपन तो जैसे मान लो, मान लो हमारा एग्जाम्पल ले लो कि जैसे मान लो हम तीन चार बजे सो रहे हैं और नौ दस बजे उठ रहे हैं, हमारा आधा दिन तो वैसे भी चला गया।
हम्म
हमें जितने अच्छे अच्छे कर्म करने थे, क्या पता हमें कितनी अच्छी चीज़ देखने को मिलनी थी।
बिल्कुल।
हम घर से उठ के बाहर देखते तो, हम वॉक पे तो जाते, देखते तो कि क्या मिलता हमें देखने को।
हम्म हम्म।
आप कभी नेचर से कनेक्ट ही नहीं कर पाओगे। और जब नेचर से कनेक्ट नहीं करता है ना कोई इंसान, अपने सारे रिलेशनशिप खो देता है। ये तय बात है, ये फैक्ट बात है।
वाओ ओके।
मतलब कोई भी व्यक्ति हो जो नेचर के साथ कनेक्ट नहीं करेगा ना, वो कभी रिलेशनशिप अपने बना ही नहीं सकता। एंड ऑफ the day उसकी चीज़ें पूरी खराब हो जाएंगी। तो आप लोग ना जितना हो सके ना नेचर के साथ कनेक्ट करो। तीसरा, मुझे लग रहा है कि अगर आपने किसी पर्सन के बारे में घर में भी अगर आपने बातचीत करी है तो आपकी मदर का इशू सबसे इम्पोर्टेंट है। मतलब आपकी मदर नहीं चाहती है कि इनके साथ आपकी शादी हो, ठीक है, या यूं कह लो कि इनके साथ कोई आपका रिश्ता बढ़े। अब उन्होंने बोला है आपका दिल टूटे चाहे कुछ टूटे, लेकिन मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, बट मुझे ये इंसान अपने घर में नहीं चाहिए। एक ऐसी सिचुएशन डील बिल्कुल हो सकती है। देखो guys, it's a general reading, ठीक है, बाकी आप रीडिंग करने के लिए आप पर्सनल रीडिंग बुक कर सकते हैं, बट मैं आपको यहाँ पे इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि यहाँ पे जो चीज़ें मुझे समझ में आ रही है ना, वो ये समझ में आ रही है कि सडनली ब्रेकअप के चांसेस बने हैं। तीसरा व्यक्ति भी आपकी ज़िंदगी में या उसकी ज़िंदगी में आया है, अगर आप देख रहे हो तो आपकी ज़िंदगी में नहीं आया होगा तो उसकी ज़िंदगी में आया होगा ऑब्वियसली, ठीक है। तो ये चीज़ें मुझे समझ में आ रही है जिसकी वजह से हार्ट ब्रेक आपका हुआ है। अब आपको गणेश जी का ये गाइडेंस है कि तुम इतने भी नहीं टूटे हो कि तुम टूटे भी हो, लेकिन फिर भी तुम इतने भी नहीं टूटे हो कि ज़िंदगी में तुम आगे अपना कुछ अच्छा ना कर पाओ। तुमने चैलेंज ना अपनी डेस्टिनी में लिखा के आए थे, तुमने जो कर्मा फेस करना था वो तुम फेस करोगे, और जो तुम देख के आए थे अपनी डेस्टिनी में, जो तुमने चैलेंजेस लिए थे उनको इस डेस्टिनी में इनको पूरा करना है। अब बहुत सारे लोग होते हैं कि मेरे साथ ही ये कंडीशन क्यों बन रही है, मैं ही इतना क्यों झेल रहा हूँ।
हम्म
भाई तुमने क्यों चैलेंज दिया था पिछले जन्म में भगवान को? ना देते।
ओ ओके
आप चैलेंज लेके आए, उन्होंने बोला तुम ऐसा कर सकते हो, तुमने बोला यस बिल्कुल कर सकता हूँ, तो आपको वो चैलेंज मिले हैं। और कुछ होते हैं कि जो आप पहले ही जो कार्मिक कनेक्शंस होते हैं, लेकिन मैं इस पे ज़्यादा इसलिए नहीं बात करती हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आपको जिस चीज़ के बारे में नहीं मालूम है कि आपको इसके साथ कितने टाइम रहना है कितने टाइम नहीं रहना है, उसके बारे में बात करने की ज़रूरत भी नहीं है।
हम्म
या ये मत पूछो कि ये मेरा कार्मिक है, ट्विन फ्लेम है, सोलमेट है, क्योंकि इसके इससे आपकी ही एनर्जी खराब होती है।
राइट
क्योंकि आप यही सोचोगे कि अरे यार ये तो मेरा कार्मिक निकला, अरे यार ये तो मेरा ट्विन फ्लेम निकला। आप रीडिंग कराओगे, आप पूछो, मैं कभी भी इन तीन चीज़ों की रीडिंग नहीं करती हूँ, karmic, soulmate and twin flame, कभी नहीं करती हूँ। इसलिए क्योंकि मुझे लगता है कि आप वैसे ही टेंशन में रहते हो और डबल टेंशन मिल जाए तो और हमें आ जाए कि अरे यार इन्होंने तो ऐसे बता दिया। तो ये चीज़ अभी मैं ये चीज़ बोल सकती हूँ, लेकिन जो मेरे कार्ड्स आए हैं वो एकदम परफेक्ट आए हैं, और परफेक्ट ऐसे आए हैं कि आप घूम फिर आओ, आप आओगे इधर ही, ठीक है। तो अपनी बाउंड्री सेट करो, अपने आप को पहचानो, आप में पोटेंशियल है बहुत ज़्यादा, और अगर आप अभी भी नहीं पहचानोगे तो बात ख़त्म, फिर कोई कुछ नहीं कर सकता है। क्योंकि आप अपनी चीज़ों को ना अभी भी इस चीज़ में देख रहे हो, अभी भी आप कम से कम लगा लो कि आप जो है लगभग छः महीने से लेके आपको दस बारह महीने हो गए हैं जब से आप इतना ज़्यादा परेशान हो रखे हैं। मतलब इस कंडीशन में ये समझ में आ रहा है कि कुछ लोगों के अभी छः दिन ही ब्रेकअप को हुए, कई लोगों के छः महीने हो गए हैं, कई लोगों के छः हफ्ते ही हुए हैं, कई लोगों को जितना मैंने टाइम पीरियड बताया उतनी स्थिति मुझे समझ में आ रही है।
हम्म
अब बीमार हुए पड़े हैं, किसी को हार्ट प्रॉब्लम आ रही है, तो किसी को इमोशनल लेवल पे प्रॉब्लम आ रही है, किसी को बहुत ज़्यादा गंभीर ये समस्याएं हो रही हैं कि जुकाम, सर दर्द, ये चीज़ें चल रही हैं, तो किसी को ऐसा लग रहा है कि उसका दिल ही टूट गया है, किसी को ब्लड से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है। तो ये चीज़ें भैया मत करो, चैलेंजेस आए तो फेस करो, ठीक है। और आपको चैलेंज फेस करने ही पड़ेंगे। आप सोचो कि मेरे को ईजिली चीज़ें मिल जाएं, नहीं मिल सकती हैं। तो गणेश जी कह रहे हैं कि भाई तुम्हें जो चीज़ें मिली हैं, क्यों आप क्या सोचते हो कि गणेश जी ने कभी झेले नहीं होंगे?
बहुत।
कितनी चीज़ें उन्होंने झेली हैं, उन्होंने कितनी चीज़ें अपने ऊपर ली हैं और कितनी चीज़ें उन्होंने झेली हैं, ये कोई जान सकता है क्या?
जी।
ना आप जान सकते हो ना हम जान सकते हैं।
राइट।
जब भगवान ने इस धरती पे जन्म लेके खुद इतनी चीज़ें फेस करी है, नहीं तो चौदह साल का वनवास भगवान जी करते क्या? बताओ क्यों करा है उन्होंने?
बिल्कुल।
उन्होंने ये मानव जाति को ना एक संदेश दिया है कि आप इस जन्म में कर्म भोगोगे, जो आपने पिछले जन्म में किसी के साथ अगर गलत किया है तो कर्म भोगोगे आप।
हम्म हम्म।
किसी को आपने पिंजड़े में कैद किया है तो आप कर्म भोगोगे। तो ये चीज है भाई, मेरे को पिंजड़े से याद आया, मैंने मिट्टू पाला था। <laughs> ठीक है, तो ये चीजें रहेंगी, बट वो मुझे बहुत ज्यादा प्यार करता था इसलिए कोई दिक्कत नहीं है।
ओके, तो ये तो रही जनरल रीडिंग, पर आइए ये जानते हैं कि हर राशि के हिसाब से गणेश जी उनको क्या गाइडेंस दे रहे हैं।
<laughs>
तो पहले हम स्टार्ट करते हैं मेष राशि से।
ठीक है, मेष राशि से स्टार्ट करते हैं अपन कि मेष राशि के लिए क्या गाइडेंस है।
ठीक है।
सबसे पहले देख लेते हैं। मेष राशि वाले चाह रहे हैं कुछ ना कुछ चीज बाय हुक और बाय क्रुक, बट यहाँ पे गणेश जी कहना चाहते हैं कि भाई तुम इमोशनल लेवल पे इतने वीक पड़ जाओगे अगर आपने इस चीज की जिद करी, या यूं कह लो कि अगर आपने किसी को पाने के लिए बहुत ज़्यादा जिद कर रहे हो तो आप इमोशनली इतना वीक हो जाओगे कि आप अकेले रह जाओगे।
हम्म।
तो सबसे पहले आपको यही कहना चाहूँगी कि कोई भी कंडीशन में अगर आपकी कंडीशन नहीं बैठ रही है, ठीक है, आपको लगता है कि ये चीज़ आपको नहीं मिलेगी, then इस चीज़ को यहीं पे विराम लगा दो, ठीक है। इमोशनल लेवल पे स्टक मत हो, इमोशनल लेवल पे बिल्कुल भी पढ़ना नहीं है आपको, just go with the flow. मेष rashi.
Okay, और इसके बाद हम बात करते हैं वृषभ राशि की, तो उनके लिए क्या गाइडेंस है गणेश जी की?
ओके, टॉरस वालों के लिए गाइडेंस देख लेते हैं। वृषभ राशि, सो, उनके लिए जो गाइडेंस आ रहा है वो ओ वाई, मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म पे अगर आप जा रहे हो ना, अगर आप लॉन्ग टर्म पे बहुत जा रहे हो तो एक चीज़ याद रखो कि अपनी स्ट्रैटेजी हर एक किसी को ना बताएं।
अच्छा।
चैलेंजेस को फेस कर रहे हो ना तो चेहरे पे झलकाएं ना कि आप जो है चैलेंज को फेस कर रहे हैं। आपके चेहरे पे स्माइल रहनी चाहिए, आपके चेहरे पे ये चीज़ होनी चाहिए, एक सिंसियरिटी होनी चाहिए, और जैसे आप थे वैसे ही होना चाहिए। आपको गुड न्यूज़ भी मिलेगी, जिस चीज़ के लिए आप अभी लड़ रहे हैं वो कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव वे में दिखाई दे रही है। लेकिन मैं आपको एक और गाइडेंस ये देना चाहूँगी कि अगर आप फाइनेंशियल चीज़ों के लिए हार्ड वर्क कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं, तो मुझे लगता है slow and steady wins the race and definitely you will win the race.
वाह, टॉरस तो एक्चुअली मेरा भी है, तो मैं भी इस बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखने वाली हूँ।
<laughs> नाइस।
सो, अब हम नेक्स्ट राशि की बात करते हैं जो है मिथुन, तो उनकी बात करते हैं अब।
मिथुन राशि यानी कि जेमिनाई, सो देखते हैं कि आप लोगों के लिए गणेश जी का क्या गाइडेंस है। So first we have page of wands. भाई बहुत ज्यादा इमेजिनेशन करते हो, शादी वादी तुमने सोच के रखी है किसी व्यक्ति के साथ, मतलब शादी करनी है आपने तो इतना, इतनी परिकल्पना की है कि जिसकी कोई सीमा नहीं है, ठीक है। जैसे होता है ना कि बंजर जमीन में कोई पौधा उग आना, ठीक है।
अच्छा,
अभी इन लोगों को लग रहा है कि अरे बहुत जबरदस्त चीजें हो जाएंगी, बहुत मजा आएगा या बहुत, तो गणेश जी गाइडेंस ये दे रहे हैं तुम हमारा फेस्टिवल एंजॉय करो। गणेश जी कह रहे हैं कि भाई तुम हमारा फेस्टिवल एंजॉय करो, बाकी सोचना हमारा काम है, तुम्हें वो इंसान हमको देना है या नहीं देना है, चाहे वो इंसान हो चाहे आपका इन्वेस्टमेंट हो। पहले वो कह रहे हैं कि पहले तुम हमारे जो चार दिन बचे हैं ना, और ये देखो आप चार दिन का कार्ड आया, चार दिन जो बचे हैं और चार दिन में आप इतना सोच रहे हो, वो ये कह रहे हैं कि तुम वहां मत सोचो, मैं जहां पे बोल रहा हूँ तुम वहां सोचो, ये फेस्टिवल एंजॉय करो, उसके बाद हमारी कृपा कितनी मिलेगी कितनी नहीं वो हमारा काम है।
चार दिन के बाद ganesh chaturthi है, प्लीज़ आप ये फेस्टिवल बहुत ज़्यादा अच्छे से एंजॉय करें और फिर देखते हैं रिजल्ट क्या आता है। खैर नेक्स्ट राशि पे पढ़ते हैं जो है कर्क।
कर्क राशि यानी कि कैंसर। कर्क राशि वाले पहले तो होते हैं बहुत इमोशनल, इमोशनल के साथ साथ इनके रिलेशनशिप, अगर बात करूँ ना तो रिलेशनशिप्स बहुत सारे लोगों के साथ ये बनाने की कोशिश करते हैं, बट एक्चुअली एक रिलेशनशिप नहीं रहता है, ठीक है।
हम्म। अच्छा।
तो ये बहुत, क्योंकि ये मून साइन है तो इसकी वजह से ना बहुत चेंजेस आते रहते हैं इनके दिमाग में।
हम्म।
तुरंत से कोई आएगा, तुरंत कोई काम करना है, तुरंत ये चीज़ लेनी है तो क्यों लेनी है, और फिर नहीं लेनी है तो बिल्कुल नहीं लेनी है। तो ये वाला गाइडेंस से आलस भी आ जाता है आप लोगों को, बहुत खतरनाक वाला, ठीक है। देखते हैं कि आप लोगों के कर्क राशि वालों के लिए क्या गाइडेंस है। सबसे पहले तो आपको गाइडेंस ये है कि आपको हेल्थ चेकअप कराना है, ठीक है। तो हेल्थ चेकअप कराइए, किसी से कंसल्ट करना है वो करिए, किसी चीज़ में आप कंफ्यूजन है तो उसको दूर करने की कोशिश करें। आयुर्वेद वाला अगर कोई कोर्स करना चाह रहे हैं देन गो फॉर इट। मंदिर की पूजा करना स्टार्ट करिए, बिल्कुल आप कर सकते हैं। और कहीं ना कहीं अगर आपका कास्ट इशू बन रहा है, क्योंकि कास्ट इशू बन रहा है, ठीक है, तो आप एक काम कर सकते हो कि लाइक आप पहले पैसा कमा लो अच्छे से, है ना, क्योंकि आप ना अपनी जो पैशन है ना आपका वो जा रहा है, मुझे वो लग रहा है कि अभी पैशन, क्योंकि एक इंसान कमाता है, दूसरा इंसान होता है उसका पैशन क्या है, अगर वो अर्न कर रहा है सिर्फ और उसका पैशन वो नहीं है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी वो पैशन पे भी ध्यान देगा और वो बहुत एंजॉय करेगा इस चीज़ को।
अच्छा। हम्म। ओके।
और मुझे लगता है कि आप टेंशन भी मत लो, अगर शादी की भी बात चल रही है तो किसी म्यूचुअल पर्सन जो उस तरफ का भी जानता हो और इस तरफ का भी जानता हो, तो उसके थ्रू ये बात आपकी फाइनल हो सकती है, तो आपकी शादी भी आ सकती है।
नाइस नाइस, कॉन्ग्रेचुलेशंस। सो अब हम नेक्स्ट राशि की बात करते हैं जो है सिंह राशि।
सिंह राशि यानी कि लियो, लेट्स सी सिंह राशि वालों के लिए क्या गाइडेंस है। सबसे पहले तो इनका कोर्ट केस चल रहा होगा, ठीक है, और अगर कोर्ट केस नहीं भी चल रहा है तो मुझे ऐसा लग रहा है एनजीओ से रिलेटेड आप काम करते हैं, और अगर उससे रिलेटेड भी काम नहीं करते हैं तो मुझे लग रहा है कि आप हेल्पिंग नेचर के हैं, बट आप गिव एंड टेक में बिलीव करते हैं, जो जैसा करेगा वो वैसा भरेगा। आप अपने आप को सबसे ज़्यादा बिजनेसमैन मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं। दूसरा मुझे यहाँ पे लग रहा है लॉयर भी दिख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा। तीसरा मुझे लगता है कि आपका गुस्सा बड़ा तेज़ है, मतलब वो होता है ना कि आपको कोई रोके ना कोई टोके ना, वो स्थिति यहाँ पे समझ में आ रही है। दूसरा कि आप बिजनेस अच्छा कर सकते हैं, और अगर आपको कुछ नया बाय करना है, चाहे आपका कोई व्हीकल हो चाहे आपका कोई गैजेट हो, तो आप उसको बाय कर सकते हो, ठीक है। और आपका गुस्सा ऐसा है कि थोड़ा सा अनकंट्रोल हो जाता है, जिसकी वजह से आपकी चीज़ें बिगड़ सकती हैं, तो इसको थोड़ा सा बैलेंस बनाने की कोशिश करें। कई आपको धोखे भी मिल सकते हैं, तो बी अवेयर
तो इस राशि को तो ध्यान रखना पड़ेगा कि अपने एग्रेसिव नेचर को थोड़ा सा कम करें।
और धोखेबाजी से बचें।
ओके भाई सब बच्चे ठीक है। सो नेक्स्ट राशि आती है कन्या।
kanya rashi यानी कि वर्गो, वर्गो क्या गाइडेंस, ओहो वर्गो के लिए तो ये गाइडेंस है कि तुम्हारे ऊपर तो इतना ज़बरदस्त रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि तुमने ये सोच कर रखा है कि ज़िंदगी में क्या मैं ही एक इंसान हूँ इकलौता जिसको इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अभी आप क्या करते हो ना कि अभी आप उस रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने को ना बिल्कुल भी राजी नहीं हो, आप सिर्फ अपनी मौज मस्ती में हैं ये। तो ये गाइडेंस आपको ये मिल रहा है कि आप ज़िंदगी में जब रिस्क नहीं लेंगे तो कुछ नहीं होगा, क्योंकि आपको आगे बढ़ने के लिए एक रिस्क लेना पड़ेगा, एक स्टेप आपको आगे बढ़ाना पड़ेगा।
हम्म
अब हम लोग इस रूम में बैठे हैं, हम लोग को बाहर जाना है तो हमको एक स्टेप बढ़ाना पड़ेगा आगे, तब हम इस रूम के बाहर जा पाएंगे, अदरवाइज तो हम यहीं रह जाएंगे। तो इसी कंडीशन के साथ आपको ये दिख रहा है कि इमोशनल लेवल पे आप पास्ट रिलेशनशिप को अभी बिल्कुल याद ना करें, आप बिल्कुल उस चीज़ से मूव ऑन करें, कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका नया पार्टनर आपको मिल सकता है, और नया पार्टनर आपको तभी मिलेगा जब आप पुराने रिलेशनशिप बाहर आओगे।
राइट।
तो ये चीज़ याद रखिएगा।
तो बेसिकली अपने कंफर्ट जोन और अपने पास्ट ट्रॉमा से बाहर निकलना है, बाकी सारी जो अच्छी चीजें उन्हें पाने के लिए।
करेक्ट।
सो नेक्स्ट राशि हम बात करते हैं तुला की।
तुला यानी कि लिब्रा, ठीक है, अभी राशि तो नहीं बताऊंगी किसकी है, बट समझ गए होंगे बहुत सारे लोग।
आपकी। <laughs>
तो यहाँ पे ओ भाई हम भी इमेजिनेशन कर रहे हैं इस टाइम, मेरे को ऐसा लग रहा है क्योंकि seven of wand, seven of cups का कार्ड है मेरे लिए, अ, मतलब लिब्रा राशि यानी कि तुला राशि वालों के लिए जो है रिश्ता आ सकता है, मल्टीपल जगह से आपके लिए रिश्ते आ सकते हैं, ठीक है, अच्छे अच्छे खानदान से रिश्ते होंगे, बिल्कुल होंगे, ठीक है। अब आप मुझे ऐसा समझ में आ रहा है कि आप कहीं ना कहीं अपने फादर के आ, मतलब फादर को आप समझेंगे एंड जो फादर कहेंगे कहीं ना कहीं उस स्थिति को समझने की कोशिश करना चाहते हैं। हाई प्रीस्टेस के कारण जो है वो थोड़ा सा आप फिर बैक ऑफ कर सकते हैं। तो मैं आपको ये गाइड करूंगी कि आपको बैक ऑफ नहीं करना है, जितना जल्दी डिसीजन लोगे उतना फायदा रहेगा।
ओके, और इस बात पे मैं इन्हें भी कॉन्ग्रेचुलेशन कहना चाहूंगी because आपके रिश्ते आने वाले आपके कार्ड के हिसाब से।
<laughs> Let's see.
So next next राशि की हम बात करते हैं वृश्चिक।
ओके, vraschik rashi की हम बात करने वाले हैं। सो देखते हैं यहाँ पे कि इनके लिए क्या गाइडेंस है आपके। ओके, सो आप पहले तो पास्ट रिलेशनशिप को बिल्कुल ही भूल जाओ, या फिर किसी की डेथ अगर आपकी हुई है और आपके घर में हुई है, या कहीं पे आपका जो कोई बहुत ज़्यादा प्यारा इंसान था वो ज़िंदगी इस ज़िंदगी से चला गया है या ये ज़िंदगी छोड़ के चला गया है, तो इस चीज़ का आपको खास ख्याल रखना है कि आप उस बारे में जो है ना, उस व्यक्ति के बारे में कतई ना सोचें। अगर आपका बहुत खतरनाक तरीके से झगड़ा हुआ है उस बारे में भी ना सोचें, क्योंकि आपका एक हृदय वाला जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है ना, उसके बहुत हाई चांसेस है कि अब आपका जो ट्रांसफॉर्मेशन आएगा इनका, वो इसलिए आएगा क्योंकि इन्होंने कभी इतना अपना खुद का इतना विकराल रूप, इतना भयंकर रूप कभी देखा नहीं था, जिसकी वजह से ये लोग अभी काफ़ी परेशान रहे हैं। अभी भी मून की कंडीशन आ रही है, that's why कि आपका, आप जितना हो सके अपनी मदर के साथ एक कंफर्ट जोन बना के रखें, क्योंकि अगर आप मदर के साथ कंफर्ट जोन नहीं बनाएंगे तो एक बात याद रखिएगा, पीठ पीछे बुराई होने की बहुत संभावनाएं बनती हुई नजर आ रही हैं।
वाह, इसका तो खास खास कर ध्यान रखना पड़ेगा इन्हें।
यस, डेफिनेटली।
सो नेक्स्ट राशि की हम बात करते हैं जो है धनु।
dhanu rashi की बात करते हैं, यानी कि सेगिटेरियस, उसकी बात कर लेते हैं हम। हमारे पास जो गाइडेंस आ रही है वो ये आ रही है कि सडन फॉल आने की संभावना आपकी दिखाई दे रही है, मतलब एक झटके में काम तमाम। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा कि आपको कोई हराने वाला अभी तक आया नहीं है और ना कोई आपके कॉन्फिडेंस को डाउन कर सकता है। कितना भी कोई आपको गिराने की कोशिश करेगा बट आपका कॉन्फिडेंस कोई नहीं डाउन कर सकता है। आप अगेन उठोगे, खड़े होगे, भागोगे। नेक्स्ट मंथ में आपकी चीज़ें बहुत अच्छी हो जाएंगी, टेंशन मत लो। लेकिन आपको फोकस किस बात पे करना है, इनको करियर पे।
ओके।
करियर बहुत इंपॉर्टेंट इनके लिए है और ये चाहते हैं कि रानी इनके घर में, रानी तो आपको मिलेगी मिलेगी तब जब आप जो है थोड़ा मैनिफेस्ट भी करेंगे, काम भी करेंगे और उस रानी को रानी की तरह रखेंगे भी।
<laughs> मुझे तो ये ये वाला podcast मुझे बहुत मज़ेदार लग रहा है <laughs> और सबके लिए बहुत ज़्यादा काम की चीज़ है। सो नेक्स्ट हम बात करते हैं मकर राशि की।
मकर राशि की करते हैं। सो, मकर राशि की अगर हम बात करें यहाँ पे तो मुझे लगता है कि हाँ, इन्होंने अपने गुस्से को कंट्रोल करना है। पहली चीज़, बहुत पेशेंस आपने रखा भी है, नो डाउट। जो भी आप स्टार्ट करना चाहते हो नया, आप करने में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे हो, ठीक है। तो पहले ना आपको इमोशनल लेवल पे कोई भी यहाँ पे डिसीजन नहीं लेना है। जो भी आप डिसीजन लें, एक प्रैक्टिकल बेस्ड डिसीजन लें।
क्योंकि आपको वही फायदा करेगा। और यहाँ पे कुछ दिनों के लिए जो है आप यात्रा पे निकल जाएं, कम से कम दो हफ्ते के लिए अगर आप जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हो। उसके बाद जो है ना आपकी ज़िंदगी में एक पॉजिटिविटी आएगी। मैं रिवर्स कार्ड नहीं पढ़ती हूँ तो टेंशन मत लेना। तो आपकी ज़िंदगी में एक नया स्टार्ट होगा, नई चीज़ें होंगी, नए रिश्ते बनेंगे। और एक बात का और ख़ास ख्याल रखें, क्योंकि आपको ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है। जब आप ओवर कॉन्फिडेंट हो जाओगे तो चीज़ें फिर से ब्लैंक हो जाएंगी,
ओके, सो इस बात का बहुत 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 ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा because over confidence ना लोगों को डुबा देता है, ले डूबता है।
हमेशा ले डूबता है। यस,
तो ठीक है, हम अब बात करते हैं कुंभ राशि की।
कुंभ राशि की देख लेते हैं। कुंभ राशि के लिए क्या गाइडेंस है गणेश जी की तरफ से। तो कुंभ राशि वालों के लिए ये गाइडेंस है, एक तो पुरानी बातों से इनको हटना ही पड़ेगा, दूसरा किसी प्रोजेक्ट को लेके वेट कर रहे हैं या उस बारे में अधिक सोचना या रात को जागना, इंसोमानिया की प्रॉब्लम भी हो सकती है।
हम्म
बिल्कुल कुछ बाउंड्रीज इन्होंने इनको सेट करनी पड़ेगी। मतलब अगर ये सोचे कि मुझे हर एक चीज़ किसी को शेयर करनी है, हर एक चीज़ बतानी है, तो उनके लिए नुकसानदायी है ये चीज़।
हम्म
और अगर ये बताते हैं तो इनके झगड़े घर में भी पॉसिबल है और आउटडोर में भी पॉसिबल है। तो मैं ये चाहूँगी कि बिना बात की चीज़ों को ना बढ़ाते हुए आप आगे अगर बढ़ेंगे तो आप जो है अच्छी चीज़ें कर सकते हैं। थोड़ा सा ना जो आप अपना नेचर है ना वो थोड़ा मैच्योर्ड नेचर रखिए। बहुत ही ज़्यादा आप हंसमुख थे या नहीं थे, क्योंकि मुझे लगता है कि आप ना हर चीज़ इम्परफेक्ट देख रहे हो अभी। आपको लगता है कि कोई आपको अगर जज करता है या कोई आपको बताता है तो आपको ऐसा लगता है कि वो मुझे ताने मार रहा है या वो मुझे जज कर रहा है और मैं वो मेरे लिए परफेक्ट नहीं है, जबकि आप एफर्ट्स बहुत करते हैं, बहुत मेहनती हैं आप, इसमें कोई शक नहीं है। आप सच में बहुत मेहनती हैं कि इतना कोई राशि का मेहनती आदमी नहीं है यहाँ पे, बट आप बहुत मेहनत करते हैं। तो चीज़ों को सक्सेस को पाने के लिए थोड़ा सा वेट करो, लगभग छः महीने में आपको काफ़ी सक्सेस मिलने के चांसेस हैं, बट आपको जो मैंने चीज़ें बताई उनका ध्यान रखना भी ज़रूरी है।
यहाँ पे बेसिकली उनको सेल्फ डाउट का इशू आ रहा है, अपने ऊपर भरोसा रखिए और बहुत कुछ अच्छे से बदल जाएगा।
करेक्ट, यस।
सो लास्ट राशि जिसकी हम बात करने वाले हैं वो है मीन राशि।
मीन राशि पाइसिस के बारे में बात करते हैं, ये तो हमेशा लव अफेयर में ही पड़े रहते हैं, क्योंकि इनको एक्चुअली इनको ना इनके जो पार्टनर होते हैं रियल लाइफ में जिनकी शादी हो जाती है, तो मुझे ऐसा लगता है कि मीन राशि वालों के लिए ना बहुत टफ पड़ जाती है ये सिचुएशन, क्योंकि जितना वो अपनी बैचलर लाइफ में एंजॉय करते हैं तो उनके साथ उनकी कंपैटिबिलिटी मैच करना is impossible.
हम्म ओके
दस साल तक उनका ठीक चल सकता है, बाद में तो बहुत ही ज़्यादा आती है प्रॉब्लम।
हम्म
कई लोगों के साथ तो बहुत प्रॉब्लम आती है क्योंकि उनका अट्रैक्शन पावर कम हो जाता है मीन राशि वालों का। यहाँ पे मैं बात करूंगी, अगर फाइव ऑफ पेंटिकल्स का भी कार्ड आ रहा है, मेंटल प्रेशर बिल्कुल भी ना लें, क्योंकि आपको बोन से रिलेटेड समस्याएं यहाँ पे हो सकती है, माइग्रेन से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, तो इस चीज़ का भी आपको खास ख्याल रखना है। बातचीत करने में थोड़ा सा सब्र रखें, ठीक है। बाय एयर आप घूम सकते हैं, किसी चीज़ में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो ध्यान रखिए लीवर किडनी से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम ना हो, इस चीज़ का भी आपको खास ख्याल रखना है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि लीवर किडनी से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम हो सकती है जिसमें आपका पैसा जो है बेफिजूल खर्च हो सकता है।
और आप फिर से अगेन अटक सकते हैं बैलेंस लाने के लिए, और आपको ऐसा लग रहा है कि आपका रिकन्सिलेशन किसी से हो सकता है या आपकी नई दोस्ती हो सकती है या पुराना बहुत टाइम से अगर आप वेट कर रहे थे उसके साथ आपका रिकन्सिलेशन के चांसेस बनते हैं।
जितनी जल्दी मैम ने गणपति जी के सारे गाइडेंस सारे राशि वालों को दिया है ना, I swear इतनी जल्दी शायद ही किसी ने बताया होगा। और ठीक है, तो गणपति जी का गाइडेंस सबको मिल गया। अभी हम एक क्वेश्चन तो मैम से एक और चीज़ पूछना चाहेंगे which is very personal, कि आपका गणपति जी से क्या कनेक्शन है, क्या एक्सपीरियंस रहा है?
लाइक like, आप ये देखो कि जो भी चीज़ ना कभी हम मांगते हैं गणेश जी से कि मतलब जैसे गणपति जी आए और हमने बोला कि हे गणपति जी आप आए हो ना तो मुझे इतने दिनों में ये चीज़ दे देना, ठीक है, और मुझे चाहिए, तो मुझे ऐसे रिजल्ट्स मिले हैं कई बारी कि जब मैं जो चीज़ मांगती हूँ ना, मुझे या तो उनके पास्ट की चीज़ें पता चल जाती हैं या जो चीटिंग कर रहे होते हैं या जो गलत बोल रहे होते हैं मेरे बारे में, मुझे वो पता चल जाती है।
हम्म।
उसके बाद वो वो लोग जो है मेरी ज़िंदगी से टोटल चले जाते हैं।
ओके।
ये एक बहुत इंपॉर्टेंट गाइडेंस भी है और ये कह लो कि मुझे एक तरीके का ये ब्लेसिंग भी दे देते हैं भगवान की, भाई तुम्हें ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
तो एक्सपीरियंस बहुत अच्छे अच्छे भी होते हैं इनके, क्योंकि गणपति जी के एक्सपीरियंस करना हर किसी की बात नहीं है, क्योंकि सब लोग ना उनको इजी वे में ले लेते हैं कि ये तो छोटे बच्चे हैं, लेकिन सबसे बड़े वही हैं।
हम्म। बिल्कुल जी, इसीलिए हर स्थान में पहले सबसे वही पूजे जाते हैं।
तो आप हाँ बिल्कुल, तो इसी की वजह से एक्सपीरियंस की बात करें तो बहुत सारे ऐसे एक्सपीरियंस हो जाते हैं, बट गणेश जी इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना कि हमारे माइंड में ना, जैसे हम किसी के दर्शन करने के लिए गए और हमारे माइंड में चल रहा है कि हमें इनके ही दर्शन करने हैं, जबकि आप गणेश जी की रोज पूजा करते हैं तो आपको ना कहीं ना कहीं से किसी ना किसी रूप में ना गणेश जी दिख जाएंगे।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल। ओके।
हाँ, ये होता ही है कि मतलब ना आपको कैसे भी करके गणेश जी दिख जाएंगे तो आपको याद आएगा कि सॉरी गणेश जी, प्रथम पूजा आप हैं, उसके बाद कोई है।
हम्म हम्म।
तो ये चीज होती है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट है ये चीज।
वाह वाह। सो गणपति जी से ना मेरा कनेक्शन तो एक्चुअली नहीं था, पर बचपन में जस्ट because मेरी फ्रेंड को गणेश जी बहुत पसंद थे, तो मैंने एक अचानक से एक काशी से गणपति जी खरीदे और वहाँ से वो ले आए, और तब से जहाँ तक मैं उनको अपना भाई मान रही हूँ। सो, और जैसे कि ganesh chaturthi आने वाली है, सो, मैं ना आपसे अपने लिए एक सवाल पूछना चाहती हूँ कि उनका गाइडेंस क्या होगा मेरे लिए इस साल का, कि मेरा साल ये कैसा जाने वाला है या फिर ऐसा कुछ।
ठीक है, ओके, हाँ ये बचा हुआ है, इनका साल कैसा जाने वाला है हम ये चेक कर लेते हैं। आप खुद से कार्ड निकालिएगा, ठीक है।
बिल्कुल ठीक।
सो आपके लिए ये साल कैसा जाने वाला है, गणेश जी का गाइडेंस देख लेते हैं,
हम्म, आ, कितने निकालूं?
जितना आपका मन करे।
वाह, पूरा निकाल सकती हूँ मैं।
नहीं पूरा नहीं निकाल सकते, मैं कंफ्यूज हो जाऊंगी, मैं क्या बताऊंगी।
आ,
सबसे पहले आपने ये निकाला, ठीक है, उसके बाद आपने ये निकाला।
हाँ जी। जी।
सेलिब्रेशन है, ट्रैवलिंग इनकी होने वाली है, सेलिब्रेशन है, बस पैसे में थोड़ा खर्चा तो होगा ही होगा इनका, लेकिन इनको पैसे इकट्ठे करने हैं, लेकिन इनको मेहनत भी ज़्यादा करनी पड़ेगी।
वाह
तो गणेश जी ये कहना चाहते हैं ट्रैवलिंग भी करो, एंजॉय भी करो, दोस्तों के साथ उठो बैठो भी, पर थोड़ा पैसे बचा के चलना। तो ये आपको गाइडेंस गणेश जी दे रहे हैं, मैं नहीं दे रही हूँ, गणेश जी आपको गाइडेंस दे रहे हैं।
वाह।
थोड़ी सी कुछ चीज़ों पे लिमिट सेट करना, कुछ चीज़ों पे ना।
ओके।
और हाँ, अगर आपको कोई आपका, मुझे तो नहीं पता कि आपका लव अफेयर है या नहीं है, बट अगर है तो सामने वाला व्यक्ति आपके साथ थोड़ा सा रोमांस करना चाहता है, ठीक है, लेकिन अब आपको उस पर कितनी बाउंड्री सेट करनी है कितनी नहीं, वो आपका काम है, बट गाइडेंस देना मेरा काम है।
हम्म। वाह वाह वाह, ठीक है।
ट्रैवलिंग आपकी पक्की है लेकिन।
और जो आपने ये पैसे सेट, पैसे लिमिट में खर्च करने वाली बात कही, ये तो मेरा मुझे मेरा पूरा पूरे घर वाले कहते हैं, और जो बहुत बहुत मुश्किल होता है मेरे लिए पैसे बचाना, is very difficult for me. So ठीक है, मैं ये ज़रूर कोशिश करूँगी and thank you so much ये जो गाइडेंस है इसके लिए।
Thank you. <laughs>
और तो इतने सारे गाइडेंस के बाद मैं मैम से जो लास्ट सवाल है वो ये पूछना चाहूँगी कि ऐसा कोई मंत्र ganpati bappa का जिससे आप बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हो और उसका मतलब?
Okay, so Ganesh ji का मंत्र तो बहुत सारे होते हैं, नॉर्मल इजी वे में सब लोग पढ़ते हैं ओम गंग गणपतये नमः, ठीक है।
हाँ जी।
लेकिन ये जो मंत्र है वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा, इसका अर्थ ये है कि जिसकी घुमावदार सूंड है, ठीक है, जिसका हृदय और शरीर विशाल है, जो करोड़ों सूर्यों के समान है, ऐसे भगवान को प्रणाम है और बारंबार प्रणाम है, और आप मेरी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करें, हे विघ्नहर्ता, आपसे यही प्रार्थना है।
वाओ वाओ। सो आज का podcast जो मैं मैं ये लाइन शायद मैंने कभी बोली नहीं है, but this is actually one of my best podcast है, because ये जिस फ्लो में गया है, जिस फ्लो में हमने सारी की सारी रेमेडीज बता दी, गणपति जी के बारे में बता दिया, it's really awesome and thank you so much ma'am यहाँ पे आने के लिए।
Thank you so much, thank you.
और Last हम ये जो podcast है ये शॉर्ट होगा डेफिनेटली, बट ये बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है उन सब के लिए, सारी राशियों के लिए, सारे जिन्हें गाइडेंस चाहिए गणपति जी की। और अब हम यहीं पे समाप्त करते हैं ये podcast सिर्फ एक जयकारा से गणपति जी का, जो है ganpati bappa Morya Morya.
Shri बम Morya, Mangal Murti Morya.
Thank you so much. और एक चीज़ मैं आपसे भी यही कहना चाहूँगी जो मैं हर podcast में कहती हूँ कि कार्मिक रहें, कर्म करते रहे, और इस बार ganpati bappa सब संभाल लेंगे।
हाँ, यस,
जय गणपति। Thank you.
thank you.